हालो हम दिक्षजन हेयर और आज हम बात करने वाले हैं लीगल के बार में जो कि बूट स्क्राइक पर रिलीज हुई है टोटल और दस एपिसोड है इसके और कड़ी बन हर एपसोड तीज से पैदस मिनित का है लीड करेक्टर में हम इसमें दिख रही है निहा शर्मा और सबूत खरीद लेते हैं और जो सही है उन्हें अपने सच को साबित करने गलत की जुहत पड़ती है मतलब कुछ ना कुछ गरूर करते हैं जो इल्लीगल है मतलब वह सही नहीं है अब इस्टोई प्लॉट यहां से आगे बढ़ता है जहां वह पहुशती है डिली में जॉइन करते हैं वह जेडली ग्रॉप्स को जो कि उनके एक्स पॉर्फिर्न की ही कम्पीन अब यहां से स्टोई प्लॉट आंगे बढ़ती है जहां उनका सबसे पहला ही केस रहता है जहां पुरा कोट्रूम रामा दिखाया जाता है कि अच्छ में हुआ क्या और नीरस सिखावत क्य क्या है और मेहर सलाम की जो कि 14 साल से खुदके लिए फासी की सजा मांग रहा है पर हर कोट प्रोट को सटोई कैसे दे सकते हैं इस चक्र में अपने मत्तब्स पूर्बगाय को जहर दे कर मार दिया था अब कुद भी मारना चाहती है पर मोलते ना मर नहीं पाते हो ना ही कोई वो इस केस को लेकर लड़ती है कोट में पूरा कोट रूम का डामा दिखाते हैं पर अक्चर में हुआ क्या उसने क्यों मारा किस लिए मारा और खुद के लिए क्यों फार्सी की सजा चाह रही है वो तो आपको सीरीज देखें पता चलेका बट मैं एक बार जबर बोलना चाहूँग मेंन में पूरी सिरीज में आपको 10 एपिसोद में हर बार कोट लेकर बहुताения की पूरा कोट से। तो पूरी सीजिस में यही दिखाया गया है कि end of the climax भी आये गाना दसवे एपसोर में आप पहुचिंगे तो सीजिस में इतना देखने को मिलता है कि जो रियल में विलन है वह बच के निकल जाएगा और इसको 2nd सीजन में देखने हैं अब क्या होगा 2nd सीजन में पकड़ा जा जा है कि आहां देख की कम नें इंगजिंग लगे बूट सलेक्ट हमारे लिए पहले अशूर जैसे बैसरी लेके आ चुका है तो बोलते हैं उसमेद हो जाती है उससे कि अप्र कुछ जाने को मिलेगा और सस्पेंस और फ्रेल चीजें फील होगी बट ऐसा बट जोटा नहीं एक कोटरूम रावाया जो एक के बाद परतर हटती जाती है तो बताए ना निहारकार सिंह, दो केस लड़ती हो और दोनों केस हार जाती है अब बताएज इस्टोरी कैसे इंगेजिग है अब आगे भी बढ़ता है तो मतलब बढ़ी चीज़ा ऐसी होती है जो मतलब इक स्टोर स्टोरी काने की कोशिश करती है पात आप चल में हो नहीं पाती हम इसकिता है कि इस हत्ता की स्टोई को इंगेजिग बनाने की कोशिश गी है बट उतनी हो नहीं पाई अगी बात करने इसके एडिटिंग की तो देखिए 10 एपिसोरी ने सीरीज में और हर एपसोर 35 मिनित है तो जब काई टाइम पैसे लगता है कि आप मैं इसकिप करके देख देख रहा है तो चल रहा है पता नहीं क्या होगा इसके बारे में अब इस सीरीज को पांस से शेय पीसोट में खतम करते हैं तो बुलते हैं अच्छी रहती है और इंगेजिंग बनती है अब छोटी सीरीज समझना चाहिए मेकर्स को बट चलो ठीक है नेक्स टाइम देखते हैं बाकि इसकी प्रोडक्शन कॉल्टी है क्यामरा कॉल्टी एडिटिंग वगारा तो हम बोल सकते हैं कि हाँ बुट्सलेट में काफी पैसे खर्च की अपनी सीरीज को बनाने के लिए बाकि हाँ आप एक आप देखी सकते हैं मैं सीरीज को अपनी करब से देती हैं फाइव में सथी और हाफ स्टार तो आपको कमेंट करके बते हैं क्या आपको यह सीरीज और मेरा रिव्यू कैसा लागा ताइम पॉचिंग जाहने स्वाइल अपने हर वीडियो को लाइक कर लिजे का सब्सक्राइ झाल